पितृपक्ष में भूल कर भी ना खरीदे ये चीजें, वरना जिंदगी हो जाएगी नर्क। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, जय श्री कृष्ण। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि हिंदू धर्म में पितृपक्ष यानी श्राद्ध पक्ष का बहुत ही बड़ा और खास महत्व होता है। पितृपक्ष में पूरी श्रद्धा के साथ पितरों को याद किया जाता है और पितरों के प्रति आभार व्यक्त किए जाते हैं। मान्यता है कि विधि विधान और श्रद्धा पूर्वक पितृपक्ष में पितरों का श्राद्ध करने से उनकी आत्मा को शांति मिलती है। पितृपक्ष में पूर्वजों की आत्मा की शांति के लिए पिंडदान, श्राद्ध और तर्पण किए जाते हैं। इससे प्रसन्न होकर पूर्वज अपने वंशजों को सुख समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं। दोस्तों, पितृपक्ष की शुरुआत हर साल भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि से होती है और पितृपक्ष पूरे 16 दिनों तक चलता है। पितृपक्ष के इन 16 दिनों में पितरों के सम्मान में तर्पण, श्राद्ध, पिंडदान आदि किया जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार पितृपक्ष के दौरान पितर पृथ्वी पर आते हैं और अपने वंशों को सुख संपत्ति और धन ऐश्वर्य का आशीर्वाद देते हैं। प्रत्येक पूर्वज की अपनी अपनी निश्चित तिथि होती है जिस दिन उनके लिए तर्पण, श्राद्ध आदि किया जाता है। जिनकी मृत्यु की तारीख अज्ञात होती है उनके लिए भी सर्व पितृ अमावस्या की तिथि तर्पण के लिए शुभ मानी जाती है। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि इस साल 2024 में पितृपक्ष की शुरुआत 17 सितंबर को भाद्रपद पूर्णिमा तिथि से हो रही है। उस दिन श्राद्ध की पूर्णिमा तिथि होगी। जिनके पूर्वजों की मृत्यु भाद्रपद पूर्णिमा तिथि को हुई थी तो वह अपने पूर्वजों का तर्पण, श्राद्ध आदि 17 सितंबर को कर सकते हैं। वही पितृपक्ष का समापन 2 अक्टूबर को सर्व पितृ अमावस्या यानी आश्विन अमावस्या के दिन होगा। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद माह की पूर्णिमा तिथि का आरंभ 17 सितंबर को प्रातः ग्यारह बजकर चवालीस मिनट से होगा। साथ ही पूर्णिमा तिथि का समापन 18 सितंबर को सुबह आठ बजकर चार मिनट पर होगा। इसलिए श्राद्ध संपन्न करने के लिए कुतुप रोहिण मुहूर्त सबसे अच्छा माना गया है। जो कुतुप मुहूर्त हैं वह प्रातः ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट तक रहेगा और रोहिण मुहूर्त दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट से एक बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा। इसके अलावा अपराह्न काल एक बजकर उनतीस मिनट से तीन बजकर छप्पन मिनट तक रहेगा। इसके अलावा दोस्तों, श्राद्ध करने की तिथियों के बारे में बात करें तो 17 सितंबर को पितृपक्ष।
प्रारंभ होंगे और पूर्णिमा का श्राद्ध 17 सितंबर को किया जाएगा। प्रतिपदा तिथि का श्राद्ध 18 सितंबर को किया जाएगा। द्वितीया तिथि का श्राद्ध 19 सितंबर को किया जाएगा। तृतीया तिथि का श्राद्ध 20 सितंबर को डोट किया जाएगा। चतुर्थी तिथि का श्राद्ध 21 सितंबर को किया जाएगा। पंचमी तिथि का श्राद्ध 22 सितंबर को किया जाएगा। षष्ठी और सप्तमी तिथि का श्राद्ध एक ही दिन यानी 23 सितंबर को किया जाएगा। अष्टमी तिथि का श्राद्ध 24 सितंबर को किया जाएगा। नवमी तिथि का श्राद्ध 25 सितंबर को किया जाएगा। दशमी तिथि का श्राद्ध 26 सितंबर को किया जाएगा। एकादशी तिथि का श्राद्ध 27 और 28 सितंबर को किया जाएगा। द्वादशी तिथि का श्राद्ध 29 सितंबर को किया जाएगा। त्रयोदशी तिथि का श्राद्ध 30 सितंबर को किया जाएगा। चतुर्दशी तिथि का श्राद्ध 1 अक्टूबर को किया जाएगा। फिर सर्व पितृ अमावस्या को यानी 2 अक्टूबर को पितृपक्ष का समापन हो जाएगा। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि पितृपक्ष में श्राद्ध कर्म के कार्यों के साथ साथ दान का भी विशेष महत्व होता है। पितृपक्ष में दान और श्राद्ध कर्म के कार्यों से पितरों को मुक्ति मिलती है। ऐसा कहा जाता है कि पितरों के नाम से किए गए दान से व्यक्ति को 100 गुना अधिक लाभ मिलता है। वही शास्त्रों में कुछ ऐसी वस्तुओं का वर्णन किया गया है जो पितृपक्ष में बिल्कुल भी नहीं खरीदनी चाहिए। इन वस्तुओं को पितृपक्ष में खरीदना अशुभ माना जाता है। अगर आप इन वस्तुओं को पितृपक्ष में खरीद लेते हो तो आपको आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ सकता है और इन चीज़ों की खरीदारी करने से आपके पितृ आपसे नाराज हो सकते हैं, जिससे आपको जीवन भर कठिन समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। मित्रों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पितृपक्ष में किन चीज़ों की खरीदारी करना अशुभ माना जाता है। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि भगवान श्री हरि विष्णु जी का आशीर्वाद आप सभी पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय श्री हरि विष्णु जय दादा पितृ महाराज जरूर लिखें। चलिए दोस्तों, जानते हैं कि पितृपक्ष में किन चीजों की खरीदारी करने की मनाही होती है। नंबर एक, नमक। दोस्तों, पितृपक्ष के दौरान दान का बड़ा महत्व होता है। इस दौरान आप पितृ।
पक्ष में नमक का दान भी आप कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों आप सभी को बता दें कि पितृपक्ष में आप नमक नहीं खरीद सकते हैं, क्योंकि पितृपक्ष में नमक खरीदना अशुभ माना जाता है। इसलिए श्राद्ध शुरू होने से पहले ही आपको नमक खरीद लेना चाहिए, जिससे कि आपको आपके पितरों का आशीर्वाद प्राप्त हो सके और आपके धन दौलत में वृद्धि हो सके। नंबर दो, सरसों का तेल। दोस्तों सरसों के तेल का प्रयोग हर जगह किया जाता है। जैसे कि आप सब्जी बनाते हैं तो उसमें भी सरसों के तेल का प्रयोग किया जाता है और भगवान की पूजा अर्चना करते समय भी सरसों के तेल का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन दोस्तों आप सभी को बता दें कि अगर आप पितृपक्ष के दौरान सरसों का तेल खरीदते हैं तो पितरों के साथ साथ शनि देव भी कुपित हो जाते हैं, यानी नाराज हो जाते हैं, जिससे कि आपको पितरों के साथ साथ भगवान शनि देव के भी दुष्प्रभावों का सामना करना पड़ता है। इसलिए गलती से भी पितृपक्ष के दौरान सरसों का तेल न खरीदे। आपको पितृपक्ष शुरू होने से पहले ही सरसों का तेल खरीद लेना चाहिए। नंबर तीन, झाड़ू। दोस्तों झाड़ू को माता लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। पितृपक्ष के दौरान झाड़ू खरीदने से भी आपको समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, खासकर आपकी आर्थिक स्थिति पर इसका विपरीत प्रभाव पड़ता है। इसलिए श्राद्ध के दौरान झाड़ू खरीदने की गलती न करें। नंबर चार, नए वस्त्र और आभूषण। पितृपक्ष वह समय है जब हम अपने पितरों को याद करते हैं और सात्विक जीवन जीते हैं। इसलिए गलती से भी आपको पितृपक्ष के दौरान नए वस्त्र और आभूषण खरीदने से बचना चाहिए। इस अवधि में ज्यादा साज सज्जा करने की बजाय सात्विक रहने से पितृ प्रसन्न होते हैं। लेकिन पितृपक्ष में वस्त्र दान करना बेहद ही शुभ माना जाता है, इसलिए आपको पितृपक्ष से पहले ही वस्त्र खरीद लेने चाहिए। नंबर पाँच, लहसुन प्याज। प्रिय मित्रों, पितृपक्ष के इन सोलह दिनों तक आपको भूलकर भी तामसिक चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए। साथ ही इस दौरान आपको लहसुन प्याज और नशे से दूर रहना चाहिए और ना ही लहसुन प्याज खरीदने चाहिए। इस दौरान आपको तन मन शुद्ध रखना चाहिए। नंबर छः, शैम्पू साबुन। दोस्तों श्राद्ध पक्ष के दौरान साबुन, शैम्पू या किसी भी प्रकार के तेल का उपयोग न करें और नहीं खरीदें। साथ ही इस दौरान किसी भी तरह के सौंदर्य साधन का उपयोग करना और खरीदना वर्जित होता है।
जिससे कि आपको कठिन समस्याओं के साथ साथ आर्थिक तंगी का भी सामना करना पड़ सकता है और आपके मान सम्मान में भी गिरावट हो सकती है। नंबर सात, लोहा। शास्त्रों के मुताबिक लोहे को शनिदेव की धातु माना जाता है। इस वजह से लोहे से जुड़े कुछ कामों को शुभ और कुछ कामों को अशुभ माना गया है। इस दौरान शनिवार के दिन लोहे को नहीं खरीदना चाहिए। और बात करें पितृपक्ष की तो पितृपक्ष के दौरान लोहे का सामान भी नहीं खरीदना चाहिए। इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा बढ़ती है, जिससे कि घर में अशांति बनी रहती है। नंबर आठ, वाहन और भूमि भवन। पितृपक्ष के इन पंद्रह से सोलह दिनों में आपको वाहन और भूमि भवन खरीदने से भी बचना चाहिए। अगर गलती से भी आप ऐसा कर लेते हैं तो इसके गंभीर परिणाम आपको भुगतने पड़ सकते हैं। इस दौरान भूमि या वाहन की खरीदारी करने से फायदे की जगह आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसके अलावा आपको श्राद्ध पक्ष में सोना, चांदी या अन्य चीजों की खरीदारी भी नहीं करनी चाहिए। नंबर नौ, इत्र। आपको बता दें कि पितृपक्ष के इन सोलह दिनों में इत्र का प्रयोग नहीं करना चाहिए और न ही इत्र खरीदना चाहिए, नहीं तो आपको पितरों के साथ साथ भगवान श्री हरि विष्णु जी के क्रोध का सामना करना पड़ सकता है, जिससे कि आपको शुभ परिणाम की जगह अशुभ परिणाम देखने को मिल सकते हैं। नंबर दस, मांसमदिरा। इन वस्तुओं के साथ ही पितृ पक्ष के दौरान आपको मांसमदिरा की खरीदारी भी नहीं करनी चाहिए और ना ही इन चीज़ों का सेवन करना चाहिए। इन चीज़ों का सेवन करने से आप तो कष्ट भोगते ही हैं और आपके पितरों की आत्मा को भी शांति नहीं मिलती है। नंबर ग्यारह, रात में ना करें श्राद्ध। पितृपक्ष में पितृ का तर्पण व श्राद्ध सूर्य की रोशनी में ही करना चाहिए। इस बात का ध्यान रखें कि श्राद्ध रात के अंधेरे में नहीं करना चाहिए, इसको अशुभ माना जाता है। इससे आपके पितृ खुश होने की बजाय आपसे नाराज हो सकते हैं और आपको गंभीर परिणामों का सामना करना पड़ सकता है। नंबर बारह, कोई भी मांगलिक कार्य न करें। दोस्तों, खरीदारी के साथ ही पितृपक्ष के दिनों में किसी भी प्रकार के मांगलिक कार्य नहीं करने चाहिए, जैसे गृह प्रवेश, मुंडन, जनेऊ, सगाई आदि। इससे पितर नाराज हो सकते हैं और आपके वंश पर नकारात्मक असर पड़ सकता है।
साथ ही दोस्तों, अगर आप मकान बनवा रहे हैं तो पितृपक्ष के दिनों में भूलकर भी मकान की छत की ढलाई न कराएं, नहीं तो अशुभ फल की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, यह थी वह चीज़ें जो पितृपक्ष में भूलकर भी नहीं खरीदनी चाहिए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और आपके अपने चैनल Rangila baba official को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर ले ताकि आपको हमारी आने वाली हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।